बारिशों का मौसम है और बारिशों के मौसम में मज़ा आ जाता है पकौड़ों के साथ गर्मा गर्म हलवे का। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए गर्मा गर्म स्वादिष्ट इंस्टेंट बनने वाला ये Moong Dal halwa, जो कि घर पे सबको पसंद आने वाला है, मेरी गारंटी है। इस वीडियो के एंड तक बने रहें और आप देखेंगे कि बिना भिगोए Moong Dal halwa कैसे बनता है। Instant Moong Dal halwa बनाने के लिए यहाँ पे आपको लेना है आधा कप मूंग धुली दाल, छिलका दाल नहीं लेनी है। इसको मैंने धो के अच्छे से सुखा लिया है। ध्यान रखिएगा भिगोना नहीं है, सिर्फ धोना है। उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसको सुखा देना है। आप चाहें तो सिर्फ इसको पोंछ के भी यूज़ कर सकते हैं ताकि जो पाउडर है वो ना लगा रह जाए इस पर। आप फ्लेम ऑन करेंगे और इस पर रखेंगे कढ़ाई और साथ ही साथ इसमें डालेंगे मूंग धुली दाल। फ्लेम को लो ही रखना है और इसे रोस्ट करना है, कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। इसको रोस्ट करने के लिए 3 से 4 मिनट का टाइम लगेगा अराउंड। कलर जो है इसका हल्का सा गुलाबी हो जाएगा और ये हल्की सी क्रंची हो जाएगी, तो फ्लेम को बंद कर देंगे। उससे ज़्यादा हमें इसे रोस्ट नहीं करना है। फ्लेम बंद करने के बाद भी इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे 1 मिनट के लिए। अब हम इसे किसी प्लेट में निकाल के ठंडा कर लेते हैं। जब तक कि ये ठंडी होती है हम बाकी काम कर लेते हैं Moong Dal halwa बनाने के लिए। अब फ्लेम को ऑन करेंगे और इस पर रखेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे 1 टीस्पून घी। इसमें मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करूंगी, तो मैं उसके लिए डाल रही हूँ यहाँ पे बादाम 8 से 10 पीस, ज़्यादा बारीक कट नहीं करना है हमें। और साथ ही साथ मैं डालूंगी काजू। इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे जब तक गुलाबी रंग का नहीं हो जाता। इसको रोस्ट करते रहेंगे, कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। फ्लेम को रखेंगे लो टू मीडियम पर। इसको रोस्ट करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हलवे में। 1 से 2 मिनट लगेंगे आपको इसको रोस्ट करने में। जब ये रोस्ट हो जाए तो इसमें आप किशमिश भी ऐड कर सकते हैं। किशमिश को पहले मत डालिएगा, नहीं तो वो जल सकती है। अब जो दाल हमने रोस्ट की थी वो अच्छे से ठंडी हो गई है, उसे मिक्सी जार में डालेंगे। इसे दरदरा पीस लेंगे, ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है हमें। आप देख सकते हैं इस वीडियो में किस तरीके से मैंने दरदरा पीसा है। ज़्यादा फाइन पेस्ट बनाने से मूंग दाल हलवे का टेस्ट जो है वो अच्छा नहीं आता है। दानेदार पाउडर से बेस्ट रिजल्ट्स आते हैं Moong Dal halwa के। अब जिस कढ़ाई में हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे उसी में ऐड करेंगे 2 टीस्पून घी। इसे मेल्ट होने देंगे। फ्लेम को रखेंगे लो टू मीडियम पर। घी गर्म हो जाए तो इसमें मैं ऐड करूंगी 1 टेबलस्पून बेसन। साथ ही मैं इसमें ऐड करूंगी 1 टेबलस्पून सूजी। जितना बेसन लिया था उतनी सूजी लेनी है। सूजी बारीक या मोटी आप जैसी मर्जी ले सकते हैं। इसे रोस्ट कर लेंगे, स्टर करते रहेंगे कंटिन्यूसली। ये बहुत अच्छी टिप है आपके लिए। जब आप सूजी और बेसन डाल के Moong Dal ka Halwa बनाते हैं तो बहुत ही दरदरा और टेस्टी बनता है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल जैसा। अगर घर पे आपके पास दोनों में से कोई एक चीज़ ही अवेलेबल है तो आप एक चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको अच्छे से रोस्ट करते रहेंगे, फ्लेम को लो ही रखेंगे।
स्टर करते करते आप देखेंगे कि बबल्स आने लगेंगे। तो ये सूजी और बेसन भुन चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे जो मूंग दाल का पाउडर हमने बनाया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही साथ मैं इसमें ऐड करूंगी 1 टीस्पून घी, उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम पर ही रखना है और कंटिन्यूसली स्टर करते जाना है। Moong Dal halwa बनाते हुए घी का इस्तेमाल तो बहुत अच्छे से करिएगा ताकि इसका जो टेस्ट है भरपूर आए। आप मान के चलिए आधा कप मूंग दाल के लिए आपको लगेगा आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा घी। तो इसे भी हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कलर डार्क नहीं हो जाता, हल्का लाल रंग का नहीं हो जाता। जैसे जैसे आप इसे भूनते जाएंगे आप देखेंगे घी निकलने लगेगा। अच्छे से रोस्ट हो गया है, ये कलर भी चेंज हो गया है। तो इसमें ऐड कर देंगे गरम गरम 250 ml दूध। दूध गरम ही डालिएगा और इसे अच्छे से मिक्स करते जाइएगा। फ्लेम को लो ही रखना है और इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है। ये जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ इंस्टेंट रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। जैसे दूध अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें डाल देंगे आधा कप गर्म पानी। पानी भी गर्म ही हमें ऐड करना है। जो दाल थी वो भीगी हुई नहीं थी, इसलिए उसे पकने के लिए पानी भी चाहिए होगा। इस टाइम पे मैं ऐड कर दूंगी चुटकी भर कलर। मैंने यहाँ पे येलो कलर लिया है, आप चाहे तो दूध में भिगोया हुआ केसर भी ले सकते हैं। लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करते जाइएगा। जो पानी और कलर हमने डाला था वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब 1 से 1.5 मिनट कंटिन्यूसली स्टर करने के बाद इसमें मैं ऐड करूंगी 3/4 कप चीनी। जितनी मैंने दाल ली थी उससे 1.5 गुना चीनी। मूंग दाल हलवे में थोड़ा सा मीठा तेज़ अच्छा लगता है तो मैंने ज़्यादा चीनी डाली है, पर आप चाहें तो उतनी ही चीनी ले सकते हैं जितने मूंग दाल लें। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लो फ्लेम पर ही रखना है, इसको कंटिन्यूसली स्टर करते जाना है। जैसे जैसे चीनी घुलती जाएगी तो ये अपना पानी छोड़ेगी, उसे अच्छे से पका लेंगे। चीनी डालने के बाद आपको कंटिन्यूसली स्टर करना है, नहीं तो चीनी जो है नीचे लग सकती है और halwa ख़राब हो सकता है। जब चीनी अच्छे से घुल जाए तो इसे थोड़ा सा और पका लेंगे, क्योंकि ये जो मूंग दाल है वो भीगी हुई नहीं है तो इसे पकाना भी ज़रूरी है। तो इसे लिड से कवर करके 2 से 3 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। बीच बीच में इसको कवर हटा के आपको चेक करना है कि चीनी नीचे लगे ना। ऐसे ही आपको 2 बारी करना है, 2 से 3 मिनट के लिए ढकना है, बीच बीच में चेक करते जाना है। अब देख सकते हैं आप इसका कलर चेंज हो गया। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी 1 टीस्पून घी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस 1-2 मिनट में आपका halwa रेडी होने वाला है। आप देख सकते हैं घी बिल्कुल छोड़ गया है, कलर बहुत अच्छे से चेंज हो गया है, बिल्कुल जैसे मार्केट स्टाइल में मिलता है halwa वैसा ही। इसको स्टर करते करते आपको 2 से 3 मिनट और लगेंगे और ये बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। तो इसमें जो अब हमने रोस्ट किए हुए बादाम और काजू थे वो इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही साथ मैं 1 टीस्पून के करीब पिस्ता ऐड कर दूंगी। इसको बारीक मैंने चॉप कर लिया था और वो ऐड कर रही हूँ। साथ के साथ बहुत बढ़िया खुशबू और टेस्ट के लिए इसमें ऐड कर रही हूँ 1/4 टीस्पून इलायची पाउडर। तो तैयार है हमारा गर्मा गर्म और स्वादिष्ट Moong Dal halwa बिना दाल भिगोए।
तो इस Instant Moong Dal Halwa को ट्राई करें और मेरे साथ शेयर करें अपने सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और टेस्टी टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.